तो नमस्कार किसान भाई, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है एक नए वीडियो पर। तो किसान भाई, आज मैं आपको बताऊँगा कि लीप माइनर लिपमाइनर हर एक फ़सल पे आती है। अभी हम खीरे के फ़सल पर जैसे कि आप देख सकते हैं, और ये प्लाट ना चालीस से पचास डिसमिल के लगभग एरिया है। और लीफ माइनर होता किस प्रकार से है? तो जैसा कि आपको मैं दिखाना चाहूँगा तो जैसा कि आप देख सकते हैं लिपमाइनर इस प्रकार से रहता है। ये देखिए, पत्तियों पे देखिए सांप टाइप से चल जाता है, ठीक? तो इसके लिए कौन से दवाई का उपयोग किया जाता है? हमारे किसान भाई तो बहुत सारी दवाई के एक्सपेंसिव दवाई का उपयोग करते हैं। तो आज मैं आपको बताऊँगा कि एक्चुअली में कौन सा दवाई का उपयोग करें। मैंने खुद हमारे देख सकते हैं खीरा के प्लाट में इसमें हमारे में फ़सल पे लीफ माइनर की प्रॉब्लम आ गई। तो बहुत सारे किसान भाई को प्रॉब्लम क्या रहती है कि ज़्यादा एक्सपेंसिव दवाई का उपयोग करते हैं तो समझ नहीं आती है, दवाइयाँ बहुत सारे उपयोग करती हैं बट लीफ माइनर की प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है। तो आज मैं आपको एक वीडियो पर डेडिकेटेड समझाऊँगा कि स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कि दवाइयाँ किस प्रकार से उपयोग किया जाता है या फिर लीफ माइनर की बीमारियाँ आ रही हैं तो कौन सी दवाई का उपयोग करें, कौन सी दवाइयाँ कौन से टेम्परेचर पर अच्छा परफॉर्मेंस देती है। गर्मी के सीज़न पे हम देखिए टेम्परेचर हाई रहता है अभी तो क्या हुआ कि एक एक दो दिनों से मौसम थोड़ा बारिश का सीज़न किया है, बट क्या है कि दवाइयाँ कौन सा उपयोग किया जाए कि हमारे जो लीफ माइनर का प्रॉब्लम है वो ठीक हो, वेराइटी कौन सा चूज़ की जाए। तो आपको मैं बता देता हूँ इसी वीडियो पर कि वेराइटी हमने कौन सी लगाई। देख सकते हैं आप ये ये जो खीरा है, ये खीरा है बीनार कंपनी की तरफ़ से आने वाली क्रिश वेराइटी। कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, मैं बस हमारे किसान भाई को थोड़ा समझाने के लिए बताता हूँ कि हाँ वेराइटी कौन से ज़्यादा उत्पादन देती है। तो आपको मैं बताना चाहूँगा ये बीनार कंपनी की तरफ़ से आने वाली क्रिश वेराइटी जो कि अच्छा उत्पादन देती है, गर्मी के सीजन पर भी अच्छा उत्पादन देती है, बरसात के सीजन में भी अच्छा उत्पादन देती है। तो हमारे किसान भाई चाहे तो इस वेराइटी को लगा सकते हैं। और हमने इसको मचान दे करके देख सकते हैं, मचान उचान दे करके रेडी कर दिया है। अब देखिए और नार चढ़ रहा है, ठीक। तो अभी क्या है कि ज़्यादा नहीं जाएगा ऊँचा, क्योंकि क्या है गर्मी के सीजन पर है अभी अभी क्या है कि ये इतना साइज़ तक आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इतना तक आएगा, उसके बाद ये ज़्यादा नहीं जाएगा, बट उत्पादन काफ़ी अच्छा देगा, पंद्रह बीस टोड़ा या अठारह टोड़ा दे देगा, तो उतना में क्या होगा, हार्वेस्ट दे देगा, तो बेनिफिट अच्छा मिल जाएगा। तो आपको मैं ये भी बोलना चाहूँगा, आप अगर लगा रहे हैं तो मल्चिंग उपयोग करिए। मल्चिंग उपयोग करने से बेनिफिट अच्छी रहती है, खरपतवार की समस्या से आपको कमी देखने को मिलेगी और सत्तर से पचहत्तर परसेंट पानी तक बचत ड्रिप इरिगेशन सिस्टम का उपयोग करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कि कौन सा दवाई का उपयोग किया जाता है, कैसे किया जाता है, कितना क्या रहता है, क्या रहता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी हम खीरे के प्लाट पर, और इस जैसे प्लाट का आपको बताना चाहूँगा, ये चालीस से पचास डिसमिल के लगभग एरिया है, आप देख सकते हैं। और देखिए इसमें हमने लगाया हुआ है क्रिस का जो बीनार कंपनी की तरफ से आने वाली क्रिस वेराइटी रहती है उसका हमने लगाया हुआ है, चयन किया हुआ है। तो उत्पादन काफ़ी अच्छा देता है, गर्मी सीजन का वेराइटी है, उसका बरसात में भी लगा सकते हैं, उत्पादन आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। आपको मैं थोड़ी सी आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि इसको हमने लगाया है ड्रिप इरिगेशन सिस्टम के साथ। ये देखिए अभी देख सकते हैं थोड़ा बहुत पानी आने के कारण इसमें खरपतवार की समस्या आ रही है, बट आप देख सकते हैं हमारे जो पौधा है वहाँ पर तो खरपतवार आ नहीं रही ना, जो हमारा जैसे न्यूट्रिशंस जो हम दे रहे हैं, खाद वाद दे रहे हैं, तो उसका वो डायरेक्टली खरपतवार नहीं, नहीं ले रहा है, हमारा पौधे पर जा रहा है, तो बेनिफिट हमको ज़्यादा मिलती है। तो आप हमारे किसान भाई चाहें तो ड्रिप इरिगेशन सिस्टम और मल्चिंग का उपयोग कर सकते हैं, उनको बेनिफिट ही अच्छा मिलता है। देखिए फल किस प्रकार से, तो कल ही इसका हार्वेस्टिंग हुआ है, आपको मैं फल तो ज़्यादा नहीं दिखा पाऊंगा, बट वीडियो पर शो कर देना इस प्रकार से इसका फल आता है। ये देखिए फल इस प्रकार से भी आ रहा है। ये क्या है ना, दो दिन के अंदर पे हमारा जो फल है ये तैयार हो जाएगा, जिसको हम मार्केट में ले आकर के बेच सकते हैं। और हमारे किसान भाई को यही बोलना चाहूँगा कि आज मैं आपको समझाऊंगा कि कौन सा दवाई का लीफ माइनर पे उपयोग किया जाता है। देखिए लीफ माइनर काफ़ी देख सकते हैं सीरियसली बीमारी है। ये ये हमारे क्या करती है, फ़सल को ख़राब कर सकती है। ये देखिए, सांप टाइप से देख सकते हैं, ये चला हुआ है, ये देखिए, इसी को बोला जाता है कि लिपमाइनर। इसके लिए बहुत सारी दवाइयाँ आती हैं, ज़्यादा एक्सपेंसिव भी दवाइयाँ आती हैं, सस्ती भी दवाइयाँ आती हैं, बट जो प्लाट में हमने यूज़ किया है वही हमारे किसान भाई को मैं बताता हूँ कि भाई हमारे यहाँ जो काम किया मैं उसी को तो बताऊँगा ना कि हमने इसको यूज़ किया, हमारे में बेनिफिट्स दिखा, हमको थोड़ा रोकी रो, हमारे फसल पर दिखा कि हाँ बीमारियाँ हमारी ठीक हो रही थी। ये वाला प्लाट दूसरा बट एक प्लाट और है जिसमें हमने लीफ माइनर काफ़ी ज़्यादा लग गया था, इसमें भी लग रहा है, बट ये अब बढ़ नहीं रहा है, अब इसमें रुक गया है। तो हमने कौन कौन से दवाई का उपयोग किया? पहला है एक्सकाइट, दूसरा है एक वन टू थ्री, ये दवाई एक दवाई का नाम है वन टू थ्री और एक एक्सकाइट। तो आपको बताऊंगा कि देखिए एक्सकाइट क्या है ना कि किसी भी सीजन पर हम उपयोग कर सकते हैं उसका। एक्सकाइट हर एक सीजन पर काम करे, जैसे ठंडी हो गया, बरसात हो गया, गर्मी हो गया, ये सब भी वो दवाई काफ़ी अच्छे काम करती है। और वन टू थ्री क्या है ना कि वो देखिए गर्मी के सीजन पे वो अच्छी परफॉर्मेंस आपको नहीं देगी, वो उसको आप बरसात पे डाल सकते हैं या फिर ठंडी पे डाल सकते हैं, ठंडी के सीजन पर डाल सकते हैं अपने फसल पे। बट उसको आप ध्यान रखिएगा, वन टू थ्री दवाई या, या फिर आप उसको डालिए ही मत गर्मी के सीजन पर। अब आप अपने फसल पे डालिएगा ही नहीं, अगर डालेंगे तो आपको बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा, बस आपको पैसा का वेस्ट लगेगा। और देखिए क्या है ना, आपको प्राइस भी थोड़ा बता देता हूँ। दो टंकी के लिए अगर आप एक्सकाइट लेते हैं तो एक सौ साठ रुपये से एक सौ सत्तर रुपये करीब ऐसे लगता है। एक सौ साठ रुपये मान लीजिए आप किसी भी दुकान पर जाइएगा, पैकेट का मैं शो कर दूँ इस प्रकार से रहता है एक्सकाइट। अब वो क्या करता है, दो टंकी का रहता है, दो दो टंकी स्प्रे टंकी में डालिएगा, सोलह सोलह लीटर टंकी, सोलह लीटर टंकी रहता है, उसमें पानी में घोल करके बनाने के लिए दो टंकी करता है, दो आप डाल सकते हैं। एक सौ साठ रुपया पड़ता है, मान लीजिए कितना पड़ेगा, अस्सी रुपये प्रति टंकी पड़ता है, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, डाल सकते हैं, आपको बेनिफिट देखने को मिलेगी। और वन टू थ्री क्या करता है, चार टंकी के लिए आता है और वो पड़ता है तीन सौ रुपये में पड़ता है। लेकिन उसको आप क्या है, उसको आप गर्मी के सीजन पर नहीं, नहीं डाल सकते हैं। क्या है, खीरे की सीजन गर्मी के खीरे की फसल क्या है, गर्मी के सीजन पर ज़्यादा लगाई जाती है। तो आप क्या करें, एक्सकाइट का उपयोग करें, ज़्यादा बेनिफिट है। दवाइयाँ किस प्रकार से उपयोग किया जाए, दवाई किस प्रकार से खेत में डाला जाता है, आप देख सकते हैं वीडियो। ये देखिए ऊपर से लेकर के डायरेक्ट नीचे तक आपको दवाई छींटना है, तो क्या होगा कि सभी जगह पर हमारा जो भी दवा है वो अच्छे से काम करेगा। तो हमारे किसान भाई को अच्छे से जानकारी समझ आएगी। अगर आपको आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आपका कोई कमेंट है सुझाव तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको एग्रीकल्चर रिलेटेड वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।